नमस्कार फ्रेंड, पूरा किचन में स्वागत है। इस तरीके की डेली बाय होती है और जब हम बर्तन धोते हैं ना तो हमारी बाएँ बिल्कुल गीली हो जाती हैं और ऐसी कड़ाके की सर्दी में यदि हमारी बाजू गीली हो जाए तो हमें बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगती है। तो आपको क्या करना है, आप कभी भी बर्तन धोएँ तो इस प्रकार एक बालों में लगाने वाली रबड़ ले लें और रबड़ को बाएँ ऊँची करके ना अपने स्वेटर की, ये देखिए कितनी भी ऊँची आप करें उसको करके और इस तरीके से आप रबड़ को आगे की तरफ लगा लीजिए। ये थोड़ी पीछे है, इसको मैं थोड़ी सी आगे कर दूँगी। ये देखिए इस तरीके से आगे करके आप बर्तन वगैरह या कोई भी पानी भरने का काम या कोई भी काम हो पानी का, आप बिल्कुल आराम तरीके से कर सकते हैं। ना आपकी बाजू गीली होगी और ना आपको कोई परेशानी होगी। अगली एक से फ्रेंड्स मेरे रुओं को लेकर है। क्या होता है, कपड़ों में काफ़ी रुए आ जाते हैं जो हमें देखने में बहुत बुरे लगते हैं। तो आपको एक इस तरीके से बर्तन मांजने वाला स्क्रॉच बाइट लेना है और आपको ना इस तरीके से जहाँ पर रुए ज़्यादा हों वहाँ पर आपको इस तरीके से इसको रगड़ना है। ये देखिए जैसे मैं रगड़ रही हूँ, देखिए हल्के हल्के से रुए हैं, इसमें रुए ज़्यादा नहीं है तो आपको दिखाई नहीं देंगे, लेकिन जिस एरिया में रुए ज़्यादा हों आप उस स्क्रॉच बाइट को इस तरीके से आप एक दो तीन बार रब कीजिए तो देखिए बिल्कुल आराम तरीके से आपके रुए सारे निकल जाएंगे। देखिए एक भी रुआ नहीं, नहीं रहा और सारे मेरी ये जगह है जैकेट की क्लीन हो गई है। अगली हैक से फ्रेंड्स मेरी क्या होता है कि ठंड में ना बहुत ज़्यादा हमारे होंठ सूखे हो जाते हैं और बहुत ही हमें मतलब रूखे रूखे होंठ लगते हैं। तो आपको एक चम, एक थोड़ा सा घी लेना है और अपने होठों पे लगा लेना है और रात भर इसको इसी तरीके से रखना है। अगली एक से फ्रेंड्स हमारी क्या होता है, कपड़ों में मोटे मोटे कपड़े होते हैं सर्दियों के और हमारी अलमारियों में जगह नहीं होती और हम इन मोटे मोटे कपड़ों को ऐसे ही रख देते हैं तो और ज़्यादा जगह हमारी अलमारी की घिर जाती है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से उल्टी इसकी तह बना लीजिए और नीचे से थोड़ा सा आप इसको मोड़ लीजिए। मोड़ के अब जो ऊपर का सारा एरिया है वो इसके अंदर आप डाल दीजिए। देखिए इस तरीके से आप इसमें डाल देंगे ना तो आप देखेंगे बिल्कुल ही सिमट कर ये एक सी छोटी सी बन जाएगी। मतलब इस तरीके से मोटे मोटे जैकेट या स्वेटर इस तरीके से हम फोल्ड करके आराम से हम अपनी अलमारी में आराम से रख सकते हैं। अगली एक से फ्रेंड्स मेरी लिप बाम को लेकर है। जब हम होठों पे अपनी लिप बाम लगाते हैं और हमें लिपस्टिक भी नहीं लगानी चाहिए और हमें पिंक होठ भी हमारे होने चाहिए, तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी ना आप लिपस्टिक ले लीजिए, जो मम्मी वगैरह लगाती है ना वो वाली आपको लिपस्टिक लेनी है। और इसमें आप ना थोड़ी सी ना जो वैसलीन होती है, पेट्रोलियम जेलम जेल वाली वैसलीन जो होती है ना, वो वाली वैसलीन आपको लेनी है और इसमें इसको मिक्स कर देना है हमको। ये देखिए मैं उंगली से निकाल के इसमें अच्छे से मिक्स कर दूंगी। मिक्स करने के बाद ये देखिए पिंक कलर में हमारी हो जाएगी। अब आप इनको ना अपने होठों पे आराम से लगाइए और कभी भी जब आप कहीं जा रहे हैं शादी में या पार्टी में तो आप लगाएंगे ना तो आपके होठों की शाइनिंग एकदम बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इस बार एक बार इस ट्रिक को ज़रूर अपना के देखिए फ्रेंड्स। देखिए मैं हाथ पे लगा के देख रही हूँ, देखिए ना ज़्यादा पिंक लग रही और ना ज़्यादा मतलब बेकार नहीं लग रही और हमारे होठों पे ना अच्छी सी पिंकनेस आ गई है। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।